धर्मशाला में बदल जाएगी टीम india, रोहित के सामने है सबसे बड़ी टेंशन। जी हां, इंडियन टीम ने वनडे वर्ल्ड कप 2023 में अभी तक बहुत शानदार खेल दिखाया है। Rohit Sharma कप्तानी वाली टीम india ने अभी तक चार मैच खेले हैं और चारों में ही जीत हासिल की है। लेकिन अब टीम india का सामना उस टीम से हो रहा है जो कि अभी तक नहीं हारी है, अनडिफीटेड new zealand ने। उस new zealand जिसने आईसीसी इवेंट्स में हर बार टीम india को जख्म दिया है। दोनों टीमों की दोनों टीमें धर्मशाला के हिमाचल प्रदेश क्रिकेट स्टेडियम में आमने सामने होंगी। दोनों टीमें पहुंच भी गई हैं, प्रैक्टिस भी कर रही हैं। लेकिन मैच से पहले new zealand के खिलाफ जो हो रहा है उसमें Rohit Sharma की प्लेइंग इलेवन फंस गई है। और ये फंसना इसलिए क्योंकि भैया बांग्लादेश के खिलाफ Hardik Pandya चोटिल हो गए थे। ये वही new zealand है जिसने india को 2019 के वर्ल्ड कप में सेमीफाइनल में हराया था। वो आपको स्कोर कार्ड याद होगा ना, फुटबॉल वाला दो तीन पांच तीन वाला जो स्कोर कार्ड था तीन दशमलव एक ओवर में। रोहित कोशिश करेंगे भैया अब वो वाला बदला ले सके। और 20 साल पहले आखिरी बार हमने इन्हें आईसीसी में हराया था, 2003 का वो वर्ल्ड कप था, उसके बाद हम हरा नहीं पाए हैं इनको। तो ऐसे में अब सबसे बड़ी दिक्कत है और अब ये चुनौती ज्यादा बढ़ गई क्योंकि Hardik Pandya के नहीं रहने से हमारे पास एक प्रीमियम ऑलराउंडर की कमी हो गई और प्लेइंग इलेवन थोड़ी सी फंस गई है। अब सवाल आ रहा है कि Rohit Sharma क्या करेंगे। दो बातें बताऊंगा, एक अपनी और एक बताऊंगा Harbhajan Singh की। भज्जी ने भी इस पे कमेंट किया है। रोहित के सामने चुनौती है कि वो पांड्या की जगह किसे खिलाएंगे, क्योंकि उनके जाने से टीम का पूरा का पूरा बैलेंस बिगड़ चुका है। आपको गेंदबाजी भी करके देते हैं वो, आपको बल्लेबाजी भी करके देते हैं, पेस बॉलिंग करते हैं। उनके रहते हुए मतलब आप कहते हैं ना छह गेंदबाजी के ऑप्शन आपके पास आराम से हो जाते हैं और बल्लेबाजी में भी आपको गहराई मिल जाती है। लेकिन अब टीम के पास पांड्या जैसा तेज गेंदबाज भी नहीं है और बैट्समैन भी नहीं, यानी कि आप एक बड़ा ऑलराउंडर मिस करने वाले हैं। ऐसे में Rohit Sharma को पांच गेंदबाज के ऑप्शन के साथ उतरना पड़ेगा। ऐसे हालत में suryakumar yadav प्लेइंग इलेवन में जगह बना सकते हैं। दो वजह है, एक तो राहुल द्रविड़ ने कहा है, दूसरा ये कि आपको एक स्पेशलिस्ट बल्लेबाज चाहिए। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इन्होंने 48 गेंदों में उनचास रन की पारी खेली थी और एक फिर सैंतीस में बहत्तर रन की पारी खेली थी, यानी कि दोनों तरह से खेलने में सक्षम है ये खिलाड़ी। तो ऐसे में इसका नंबर अब लग सकता है। और पांड्या के ना रहने से टीम india को बल्लेबाजी मजबूत करनी होगी और suryakumar yadav अब यहां पर बहुत आसानी के साथ आ सकते हैं। दूसरी जो फंसेगी वो है ठाकुर या शमी। जी हाँ, ये बड़ा बदलाव है जो देख रहे, देखने को मिल सकता है। शार्दुल ठाकुर अपनी फॉर्म में नहीं है और वो टीम india के लिए काफी महंगे भी साबित हो रहे हैं। दूसरी चीज ये कि उनको बैटिंग डेप्थ के लिए रखा जाता है, बल्लेबाजी में कमाल वो कर नहीं पा रहे हैं। उनकी जगह मोहम्मद शमी आ सकते हैं जो अभी तक इस वर्ल्ड कप में एक भी मैच नहीं खेले हैं। लेकिन रोहित अगर ठाकुर को एक मौका और देते हैं तो फिर हैरानी नहीं होगी और इसकी वजह है बैटिंग डेप्थ। हालांकि बैटिंग डेप्थ पे मैं अभी भी वही कहूंगा, शार्दुल ठाकुर ने नहीं दी है। ऐसे में कहीं ना कहीं आप शमी को मोस्ट प्रोबेबली खेलता हुआ देख सकते हैं। अब आपको बता दूं प्लेइंग इलेवन क्या होने वाली है। Rohit Sharma, शुभमन गिल ओपन करेंगे, viratkohli नंबर तीन, श्रेयस अय्यर नंबर चार, केएल नंबर पांच। यहां तक बिल्कुल फिक्स इलेवन, कोई इशू नहीं। अब आता है suryakumar yadav, यहाँ पे Hardik Pandya की जगह, फिर रविंद्र जडेजा, कुलदीप यादव, ये फिक्स है। शार्दुल ठाकुर या मोहम्मद शमी में से एक आएगा। मैं चाहूंगा मोहम्मद शमी आए, बाकी मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह। आपको क्या लगता है शार्दुल या शमी? आप मुझे बताइएगा कमेंट में। ईशान या suryakumar yadav, <clears throat> आपकी मर्जी, आप अपनी इलेवन के हिसाब से बताइए मुझे। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।